hello guys, aaj ki इस नई वीडियो में आपका बहुत बहुत swagat hai. आज की वीडियो दोस्तों हमारी एक रिक्वेस्ट पे होने वाली है। हमारे एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने कमेंट करा है कि किसी भी साइज में बैक गले के अनुसार गले की ब्रोड कितने इंच पे कटिंग होती है। ठीक है, अगर आपको उनका कमेंट देखना है तो स्क्रीन में आपको मिल जाएगा कि क्या कमेंट उन्होंने करा है। छोटी सी वीडियो, सारा कुछ दोस्तों हमने डिटेल में सिखा रखा है कि किसी भी साइज में बैक गले के अनुसार कितने इंच में हमारी गले ब्रोड की कटिंग होती है। छोटी सी वीडियो अच्छे से वॉच करेंगे तो आप एक ही बार में सीख जाएंगे। अगर दोस्तों हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। आइए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट और सीखते हैं कुछ नया। जैसे कि दोस्तों हमने सूट के निशान लगा लिए हैं, जैसे नॉर्मल हमारी सूट की कटिंग होती है उसी तरीके से ही दोस्तों निशान लगाने हैं सूट की फिटिंग के। ठीक है, जैसे हमारी हिप है चालीस इंच, कमर है बत्तीस इंच, चेस्ट है हमारी चालीस इंच। इसी तरीके से दोस्तों हमारे सूट के निशान लगते हैं। अगर आपको सीखना है दोस्तों कि हमारे हिप के निशान किस तरीके से लगता है, कमर की कितने इंच पे निशान लगता है, या फिर दोस्तों आर्म होल का निशान किस तरीके से लगता है, तो हमने पहले ही इस पे स्पेशली वीडियो बना रखी है। आप हमारे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं कि सूट की फिटिंग के निशान किस तरीके से हम लगा सकते हैं। ठीक है, अब नॉर्मली दोस्तों इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि हमारी जो गले की ब्रोड होती है वो किस तरीके से लगाई जाती है, किसी भी साइज में कितनी दूरी पे हमारी लगाई जाती है। ठीक है, अब जैसे हमने ये फिटिंग के निशान तो लगा लिए हैं सूट के, यहाँ पर हमने यहाँ तक लंबाई का निशान और चेस्ट, कमर, हिप के निशान सारे हमने लगा दिए हैं। लेकिन यहाँ पर हमें एक निशान लगाना है, आर्म होल का जो शेप देंगे वो निशान लगाएंगे, शोल्डर की निशान लगाएंगे, और यहाँ पर दोस्तों हमारे गले ब्रोड का निशान लगता है, वो कैसे लगाएंगे वो मैं आपको आज की वीडियो में हम आपको डिटेल में सिखाने वाले हैं। ठीक है, अब जैसे दोस्तों यहाँ पर नॉर्मली जो हमारे आर्म लेंथ का निशान होता है, यहाँ पर जो चेस्ट का निशान लगता है, इस पे दोस्तों हमारा एक फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का निशान होता है। इस पे भी दोस्तों मैंने स्पेशली वीडियो बना रखी है, अगर हमारी वीडियो देखेंगे आप हमारे आर्म लेंथ का निशान किस तरीके से लगता है, तो उसमें मैंने स्पेशली सिखा रखा है कि जो फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का निशान लगता है वो कितने साइज में कितने किस हिसाब से लगता है। ठीक है, अगर हमारी वीडियो आप देखेंगे कटिंग से रिलेटेड सूट की या ब्लाउज की, तो हर एक तरीके से हर एक साइज में मैंने आपको सिखा रखा है। ठीक है, अब इसमें दोस्तों जो हमारा चालीस चेस्ट है उसके हिसाब से फ्रंट क्रॉस का निशान लगेगा छः इंच पे, और पौने एक इंच आगे बढ़ाकर जो निशान लगेगा वो हमारा लग जाएगा बैक क्रॉस का। ये हमारी बात खत्म हो गई यहाँ पर। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों शोल्डर की कटिंग होती है, तो शोल्डर की जो कटिंग होती है दोस्तों वो बैक गले के अनुसार कटिंग होती है। किस तरीके से होती है इस पर भी मैंने स्पेशली वीडियो बना रखी है, हमारे चैनल पर जाके आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं कि शोल्डर का फॉर्मूला क्या होता है कटिंग के लिए। ठीक है, या फिर हमारा जो गले के अनुसार होता है उस तरीके से कैसे कटिंग होती है।
अब नॉर्मली दोस्तों जैसे मान के चलते हैं इसमें हमारा जो बैक गला है वो 10 इंच है, तो यहाँ पर शोल्डर की जो कटिंग हो जाएगी वो होगी हमारे साढ़े पाँच इंच या पौने छः इंच पे, ठीक है, इस तरीके से हमारी होगी। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरीके से हमें फ्रंट क्रॉस और शोल्डर के निशान पे इस तरीके से हमें निशान सीधा कर देना है। यहाँ से बैक क्रॉस और शोल्डर पे निशान इस तरीके से सीधा कर देना है, ठीक है। और यहाँ से दोस्तों हम फ्रंट क्रॉस में आर्म होल की शेप देंगे फिनिशिंग से, उसके बाद दोस्तों हमें बैक क्रॉस में आर्म होल की शेप देनी है। इस तरीके से ये हमारी आर्म होल की शेप हो जाती है। अब बारी आती है दोस्तों जो हमारे गले ब्रोड का निशान लगता है वो किस साइज में कितना लगता है। जैसे दोस्तों इस जो हमारी 40 चेस्ट है इसमें दोस्तों जो हमारा फ्रंट क्रॉस का निशान लगेगा वो लगेगा साढ़े पाँच इंच का, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होगा दोस्तों, इस तरीके से जो हमारा निशान लगेगा साढ़े पाँच इंच का वो लग जाएगा पौने छः इंच पे, ठीक है। अब दोस्तों जैसे मैंने इसमें 40 इंच चेस्ट है तो गले ब्रोड के जो निशान लगाया वो मैंने लगा दिया साढ़े पाँच इंच का, यानी साढ़े पाँच इंच का हाफ हो जाएगा पौने तीन इंच, इस तरीके से निशान लगा दिया। अब 40 चेस्ट में से हमने लगा दिया। अगर आपका बाई चांस होता है 42 इंच चेस्ट या 44 इंच चेस्ट या 45, 31 या 32, तो उसमें हमें गले ब्रोड का निशान कैसे लगाना है वो मैं आपको स्पेशली सिखाने वाला हूँ, ठीक है। अब जैसे मैंने एक चार्ट बना रखा है, इसमें मैंने सारे फॉर्मूले लिख रखे हैं। जैसे मैंने ये चार्ट बना रखा है, इसमें मैंने फॉर्मूला लिख रखा है, चेस्ट भी लिख रखा है कि किस साइज में कितना हमें गले ब्रोड का निशान लगाना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे चेस्ट हमारी 31 से लेकर हमारा बावन साइज तक है, ठीक है, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, इकतीस साइज से लेकर बावन साइज तक दोस्तों हमारा ये चेस्ट है तैयार। अब तैयार किस तरीके से, बॉडी के हिसाब से भी मैं आपको समझा दूंगा और जो हमारा सिला हुआ सूट होता है उसके हिसाब से कैसे तैयार होता है चेस्ट साइज वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मान के चलें हमने चेस्ट जो साइज लिया है बॉडी का, जैसे सैंतीस इंच हमने चेस्ट लिए, ठीक है, चेस्ट जो बॉडी का नाप हमने लिया है वो सैंतीस इंच लिया है। अब उसके बाद दोस्तों हमें तीन इंच की लूजिंग देनी है इसमें, और जो हमारा तैयार नाप हो जाएगा चेस्ट साइज वो हो जाएगा चालीस इंच। जैसे यहाँ पर हमारा चालीस इंच तैयार है चेस्ट, ठीक है। या फिर दोस्तों आपका बॉडी का साइज हो सकता है छत्तीस इंच भी हो सकता है आपका बॉडी का साइज, इसमें आपको तीन इंच की लूजिंग देनी है, बराबर दोस्तों हमारा हो जाएगा उनतालीस इंच। अब बॉडी का नाप किस तरीके से लिया जाता है अगर वो आपको सीखना है तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर दोस्तों हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ऑल बॉडी मेजरमेंट वीडियो, ठीक है, ये प्लेलिस्ट का नाम है, उसी पे जाके आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी हमारी। या फिर दोस्तों आपका हो सकता है उनतीस इंच चेस्ट भी हो सकती है हमारी, ठीक है, तो इसमें तीन इंच की लूजिंग देंगे, बराबर दोस्तों हमारा हो जाएगा बत्तीस इंच। जैसे दोस्तों यहाँ पर चेस्ट साइज हमारी बत्तीस इंच है। अब इस तरीके से दोस्तों ये बॉडी के हिसाब से हमारा लूजिंग देने के बाद तैयार नाप है, ठीक है, ये हमारा तैयार नाप है, चेस्ट साइज तैयार है ये हमारी, सही है। जैसे मैंने आपको समझाया उसी तरीके से आपको चेक करना है कि हमारा चेस्ट साइज तैयार है या नहीं। ये बॉडी के हिसाब से मैंने आपको समझा दिया। अगर आपका सिला हुआ सूट है, जैसे फिटिंग का हमारा सूट है, उसके हिसाब से कैसे हमें देखना है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे मैंने ये सूट ले रखा है, एक सिला हुआ हमारे पास सूट है, ठीक है, अब ये दोस्तों जैसे कस्टमर का होता है एकदम फिटिंग का सूट, अब उसमें दोस्तों हम नाप के बनाते हैं उसी के हिसाब से, तो उसमें भी दोस्तों हमें कैसे ब्रोड नापनी चाहिए और कैसे कटिंग करनी चाहिए वो मैं आपको समझा देता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों चेस्ट हमारी है, इसमें हम नाप लेते हैं नॉर्मली इस तरीके से बराबर से रखेंगे इंच टेप, और यहाँ से दोस्तों इंच टेप बराबर से रखेंगे। तो इसमें दोस्तों जो हमारी चेस्ट आ रही है वो यहाँ पर आ रही है इकतीस इंच, यानी कि साढ़े पंद्रह इंच आ रही है। साढ़े पंद्रह इंच को डबल करेंगे तो इकतीस इंच हो जाएगी। अब इकतीस इंच दोस्तों यहाँ पर चेस्ट है और जो हमारी गले की चौड़ाई यानी कि ब्रोड कटी हुई है वो सवा पाँच इंच पे कटनी चाहिए हमारी, ठीक है। तो इस इस सूट के भी ब्रोड दोस्तों हम नाप लेंगे, जैसे इस तरीके से रखेंगे तो यहाँ पर नॉर्मल दोस्तों जो हमारी ब्रोड आ रही है वो सवा पाँच इंच, सवा पाँच इंच ही आ रही है, ठीक है। अगर एक तरीका ये है, जैसे हमारे ये फॉर्मूले, इसके आप स्क्रीनशॉट लेकर भी रख सकते हैं, अपनी डायरी में लिख के रख लें, ठीक है। एक तरीका ये हो गया। अब नॉर्मली अगर आपके पास सूट है फिटिंग का तो चेस्ट साइज जैसे नॉर्मल हम कटिंग करते हैं उसी तरीके से सूट कटिंग करना है, सूट का नाप लेने के बाद। और उसके बाद क्या करना है, साथ ही में दोस्तों आपको गले की ब्रोड भी नापनी है। इस तरीके से जैसे सवा पाँच इंच पे आ रहा है, यही गले की ब्रोड नापने के बाद आप दोस्तों नाप जैसे लिखते हैं डायरी में या बिल बुक में, तो वैसे ही आपको गले की ब्रोड भी लिखनी है। अब यहाँ पर सवा पाँच इंच है हमारा, ठीक है, इकतीस चेस्ट है, इकतीस साइज। अब यहाँ पर सवा पाँच इंच है, तो नॉर्मली दोस्तों जैसे हमारी चेस्ट साइज यहाँ पर कटिंग होगी इकतीस इंच की, ठीक है, जैसे हमारी सूट की कटिंग होगी उसी तरीके से हमारी कटिंग होगी। लेकिन बारी आएगी हमारी गले ब्रोड की कटिंग की, तो यहाँ पर सवा पाँच इंच हमारा आया था, ठीक है, गले ब्रोड इसका सिले हुए सूट का नॉर्मली इस तरीके से हाफ कर देंगे। इसे हाफ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आएगा ढाई इंच एक सूत, तो यहाँ से गले ब्रोड का निशान इस तरीके से ढाई इंच एक सूत ऐसे लगा देना है, ठीक है। तो ये हमारे गले ब्रोड का निशान लग जाएगा। ये तो हमारे सिले हुए सूट के नाप के हिसाब से हो गया। इसे कर देते हैं साइड में। अब दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा जैसे नॉर्मली जब हम कटिंग करते हैं सूट की तो इस तरीके से क्या करते हैं, हम निशान लगा लेते हैं, ठीक है। जैसे हमारे 40 इंच हो गई या बावन इंच, बावन इंच हो गया हमारा साइज, जैसे इक्यावन बावन इंच हमारा साइज हो गया कुछ भी, तो यहाँ पर गले ब्रोड का जो निशान लगेगा वो लगेगा हमारा 6 इंच, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों हम निशान लगा लेते हैं। जब हम सूट की कटिंग करते हैं गले ब्रोड का निशान साथ ही में लगाकर चलते हैं। अब इसको कटिंग कैसे करा जाएगा बुकरम पे मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। गला निशान लगाने के बाद बुकरम पे कैसे कटिंग करेंगे गले की वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे नॉर्मली दोस्तों ये हमने बुकरम ले रखी है। अब यहाँ से क्या करेंगे, हमें बुकरम पे गला कटिंग करना है, तो ये सीधा निशान इस तरीके से हमें लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर हमारा सीधा निशान लग जाएगा। अब जब हमारा बुकरम पे गला कटिंग होता है ना, जैसे मैंने यहाँ पर सूट में लगा रखा है गले ब्रोड, ठीक है, गले के ब्रोड हमने यहाँ पर लगा रखी है, तो नॉर्मली जो हमने निशान लगाया है गले ब्रोड का पौने तीन इंच पे हमने लगा रखा था, ठीक है। तो यहाँ से क्या करेंगे, नॉर्मली इस तरीके से पौने तीन इंच पे यहाँ पर हमें निशान लगा देना है। जो हमारी गले ब्रोड जो सूट में हम निशान लगाएंगे वही निशान दोस्तों हमें बुकरम में लगाना है इस तरीके से, ठीक है। तो पौने तीन इंच पे।
अब नॉर्मल दोस्तों इस तरीके से हमें गले की कटिंग कर देनी है। अब गले की कटिंग जो होती है वो हम तिरछे में नापते हैं। कई कई फॉर्मूला होता है हमारा सीधा नापने का भी, लेकिन मेरा जो फॉर्मूला वो तिरछे में नापने का है, ठीक है। अब जितना भी हमारा गला होता है उसमें हम आधा इंच ऐड करते हैं, क्योंकि ऊपर से हमारा कंधी दबाव जाएगा तो नॉर्मल हमारा गला बन के आ जाएगा, इसलिए हम आधा इंच ऐड करते हैं। सात इंच हमारा गला है, साढ़े सात इंच पे इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब यहाँ से पौने तीन इंच है, यहाँ से भी दोस्तों हमें पौने तीन इंच रखना है इस तरीके से गले ब्रोड, और यहाँ से ये निशान सीधा करेंगे इस तरीके से, और यहाँ से भी दोस्तों हमें ये निशान सीधा कर देना है फिनिशिंग से। यहाँ पर दोस्तों हम दे देंगे गोल गले के शेप, आप दोस्तों कोई सा ही पॉइंटेड गला बना सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से निशान लगने के बाद क्या होता है, नॉर्मल दोस्तों हमारा ये बुकरम पे जो गला होता है वो कटिंग हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से आपको फिनिशिंग से गला कटिंग करना है, कोई सा भी आप पॉइंटेड गला हो आराम से आप कटिंग कर सकते हैं, जैसे मैं आपको सिखा रहा हूँ उसी तरीके से गले ब्रोड का निशान लगाने के बाद, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से ये कटिंग हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों हमें आधा इंच का मार्जिन या पौने एक इंच का मार्जिन लेना है बुकरम में इस तरीके से फिनिशिंग से, और यहाँ पर हमें बुकरम पे गला कटिंग कर लेना है। एक जैसा मार्जिन लेते हुए हमें गले को कटिंग करना है। यहाँ से दोस्तों ये हमारा गला कटिंग हो जाएगा इस तरीके से। दोस्तों ये हमारा गला कटिंग हो गया। अब यहाँ पर दोस्तों ये जो ब्रोड है, यहाँ से जो गले की विरत होती है दोस्तों वो इस तरीके से हमारी यहाँ पर आएगी। जब हमारा गला बन के आएगा तैयार तो यहाँ से साढ़े पाँच इंच नॉर्मली आ जाएगा, ठीक है। ये दोस्तों हमारी होती है गले की ब्रोड। इस तरीके से दोस्तों हमारी ये कटिंग होती है। अब किस साइज में कितना होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। अगर आप हमारे चार्ट को स्क्रीनशॉट लेकर भी रख सकते हैं या फिर अपने डायरी पे आप नोट करके रख सकते हैं। अब जैसे दोस्तों ये हमारा तैयार चेस्ट साइज है इकतीस बत्तीस इंच, इसमें दोस्तों हमारी जो गले की चौड़ाई कटिंग होगी जिसे हम ब्रोड कहते हैं वो सवा पाँच इंच पे होगी। तैंतीस चौंतीस इंच में हमारी गले ब्रोड की कटिंग होगी सवा पाँच इंच पे। पैंतीस छत्तीस इंच में दोस्तों हमारी साढ़े पाँच इंच पे गले ब्रोड की कटिंग होगी। सैंतीस अड़तीस इंच चेस्ट साइज में हमारी जो कटिंग होगी साढ़े पाँच इंच पे होगी। उनतालीस चालीस चेस्ट साइज में हमारी कटिंग होगी साढ़े पाँच इंच पे। इकतालीस बयालीस इंच चेस्ट साइज में हमारी जो कटिंग होगी वो पौने छः इंच पे होगी, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर हमारा पौने छः इंच आ गया गले ब्रोड, तो यहाँ से क्या करेंगे, पौने छः इंच यहाँ पर है, ठीक है। इस तरीके से इस तरीके से डबल में करेंगे इंच टेप और यहाँ पर हमारा फॉर्मूला निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा दोस्तों हो जाएगा पौने छः इंच, यानी कि यहाँ पर ढाई इंच और एक दो तीन चार डंडी, यानी कि इसे बोलते हैं चार सूत, ठीक है। इस तरीके से नापने के बाद यहाँ से टोटल आपको इस तरीके से लगा देना है, ठीक है, निशान गले ब्रोड का। यहाँ पर दोस्तों इकतालीस बयालीस इंच हो गया। अब उसके बाद तैंतालीस और चवालीस इंच चेस्ट साइज में हमारी पौने छः इंच पे गले ब्रोड की कटिंग होगी। पैंतालीस छियालीस चेस्ट जब हमारी हो जाएगी दोस्तों छः इंच पे गले ब्रोड की कटिंग होगी। सैंतालीस अड़तीस चेस्ट साइज में, अड़तालीस चेस्ट साइज में हमारी छः इंच पे गले ब्रोड की कटिंग होगी। उनचास और पचास चेस्ट साइज में हमारी छः इंच पे गले ब्रोड की कटिंग होगी। इक्यावन और बावन चेस्ट साइज में हमारी छः इंच की गले ब्रोड की कटिंग होगी। इस तरीके से दोस्तों मैंने ये सारा कुछ आपको समझा दिया है।
अगर दोस्तों आपको फिर भी कोई डाउट लगता है तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको सिखा दिया है किसी भी साइज में गले ब्रॉड की कटिंग कितने इंच पे करनी चाहिए। अगर दोस्तों आपको सिलाई से रिलेटेड वीडियो और भी देखनी है तो हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। अगर दोस्तों हमारे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। Thank you for watching. Video अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना।